टाटा ग्रुप चाइना पर भारी पड़ गया है, जिस कारण इस बार के आईपीएल 2022 में बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। आपको बता दें कि वो बदलाव इसलिए देखने को मिलेगा क्योंकि आईपीएल के अधिकार जो अब तक वीवो ब्रांड के पास थे, अब वे टाटा ग्रुप के पास आ गए हैं। वीवो ब्रांड ने अब टाटा को आईपीएल के अधिकार हस्तांतरित कर दिए हैं। अब आईपीएल को टाटा आईपीएल भी कहा जाएगा। आईपीएल टाइटल स्पॉन्सर करने वाली मोबाइल कंपनी वीवो ने लीग के स्पॉन्सरशिप से अपना नाम वापस ले लिया है और टाटा ग्रुप ने वीवो को टाइटल स्पॉन्सर के रूप में रिप्लेस किया है। आईपीएल के चेयरमैन ब्रिजेश पटेल ने भी इसकी पुष्टि कर दी है। मंगलवार को आईपीएल गवर्निंग काउंसिल की मीटिंग के दौरान उन्होंने कहा कि हाँ, Tata group IPL title sponsor के रूप में आ रहा है। इसके साथ ही आने वाला सीजन यानी आईपीएल 2022 को टाटा आईपीएल के नाम से जाना जाएगा। ब्रिजेश पटेल ने कहा कि वीवो ने अपने अधिकारों के हस्तांतरण का अनुरोध किया था, जिसे गवर्निंग काउंसिल ने पारित कर दिया है। इन अधिकारों का हस्तांतरण से भी बीसीसीआई को 440 करोड़ रुपए की ही आमदनी होगी। हालांकि वीवो का दो साल का कॉन्ट्रैक्ट अभी भी बचा था, यानी अभी भी दो साल की स्पॉन्सरशिप बची हुई थी। अब हस्तांतरण के बाद टाटा दो साल तक आईपीएल को स्पॉन्सर करेगा। वीवो ने 2018 में आईपीएल के लिए टाइटल स्पॉन्सरशिप 440 करोड़ प्रतिवर्ष में खरीदी थी। भारत चीन सीमा गतिरोध के कारण आईपीएल 2020 सीजन में ये सौदा स्थगित कर दिया गया था। वीवो ने 2018 से 2022 तक पाँच साल के लिए आईपीएल टाइटल स्पॉन्सरशिप अधिकार 2190 करोड़ रुपए में जीता था। प्रमुख स्मार्टफोन ब्रांड ने 2020 में स्पॉन्सरशिप अधिकार को भारत चीन गतिरोध के कारण ड्रीम इलेवन के हाथों गंवाने के बाद आईपीएल 2021 में वापसी की और टाइटल स्पॉन्सर किया। हालांकि अब कंपनी ने फिर से बाहर निकलने का फैसला कर लिया है। वीवो ब्रांड ने अब टाटा को आईपीएल के अधिकार हस्तांतरित कर दिए हैं। अब आईपीएल को टाटा आईपीएल कहा जाएगा। ड्रीम इलेवन 2020 संस्करण के लिए आईपीएल टाइटल प्रायोजक रहा था। उसने 222 करोड़ रुपए में स्पॉन्सरशिप के अधिकार को खरीदा था। आईपीएल 2020 कोरोना के चलते यूएई में खेला गया था। साथ ही आपको बता दें कि आईपीएल 2022 में इस बार आठ की जगह 10 टीमें खेलेंगी। अहमदाबाद और लखनऊ दो नई फ्रेंचाइजी इसमें शामिल की गई हैं।